बॉलीवुड में जानवी कपूर और इशान खटर ने शुरुआत साथ साथ की अपनी फिल्म धड़क के साथ और इस फिल्म के साथ इन दोनों के बीज दोस्ती का रिष्टा शुरू हुआ कुछ टाइम डेटिंग करने के बाद दोनों ने ब्रेक अप करने का फैसला गया इसके पीछे दो बज़े बताई जाती हैं पहला जानवी के बच्पन के दोस्त अक्षत रंजन का उनके साथ ओवर फ्रेंडली होना अक्षत रंजन जानवी और उनके परिवार को काफी सालों से जानते हैं और वो जानवी की काफी खास फ्रेंड है जब जानवी का बढ़ दे था तो अक्षत रंजन ने उनको इस्टाग्राम पर एक खास पोस्त डाल कर उनको विश किया सिर्फ यही नहीं, अक्षा तरंजन के साथ जानवी ने जादा से जादा टाइम स्पेंड गना शुरू कर दिया जो कि शायद इशान खटर को नहीं भाया वहीं अगर हम दूसरी वज़े की बात करें तो वो है उनके एक्स बॉइफ्रेंड शिकर पहाड़िया का उनके करीब आना जानवी और शिकर एक दूसरे को पहले भी डेट कर चुके थे और इस वार दुबारा जानवी उनके साथ हैंग आउट करने लग गए थी यही नहीं इनकी एक फोटो भी वाइरल हुई थी जिसमें यह दोनों एक दूसरे को किस करते हुए नजर आ रहे थे जानवी कपूर के इस फोटो के वाइरल होने के बाद इशान खटर ने जानवी से अपने रिष्टे को तोड़ना ही भैतर समझा अगर आपको यह नुज अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और ऐसी खबरे पाने के लिए हमारे चैनल वीडियो वीडियो को सब्सक्राइब करें